आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given friction always dash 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 dash. तो यहाँ पे देखो Friction ऑलवेज क्या करता है, अपोजेज द रिलेटिव मोशन। तो यहाँ पे देखो जो हमारे पास फिल इन द ब्लैंक्स आएगा, opposes the relative motion. Friction always क्या करता है, रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। अगर दो बॉडी एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में है और वहाँ पे देखो फ्रिक्शन फोर्स प्रेजेंट है तो क्या करेगा, रिलेटिव मोशन को ऑलवेज अपोज करेगा। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से हमारे पास एक बॉडी है जो ग्राउंड के साथ कॉन्टैक्ट में है, जो सरफेस है बॉडी और ग्राउंड के बीच में वो हमारे पास रफ सरफेस है। लेट्स से यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है, म्यू। तो यहाँ से देखो हमारे पास अगर ये बॉडी आगे की तरफ जा रही है तो फ्रिक्शन फोर्स क्या करेगा, बॉडी और ग्राउंड के बीच में हमारे पास क्या होगा, रिलेटिव मोशन को अपोज करेगा। अगर बॉडी अभी आगे की तरफ जा रही है तो इस बॉडी पे फ्रिक्शन फोर्स देखो पीछे की तरफ लगेगा और ग्राउंड पे आगे की तरफ। ये फ्रिक्शन फोर्स क्या करना चाहता है, ये सोचेगा कि ग्राउंड और बॉडी एक साथ मूव करे, इसलिए ग्राउंड पे फ्रिक्शन फोर्स आगे की तरफ लगेगा और इस ब्लॉक पे फ्रिक्शन फोर्स पीछे की तरफ लगेगा। तो फ्रिक्शन फोर्स ऑलवेज क्या करता है, रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। ऐसे आप फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन भी इस कॉन्सेप्ट से निकाल सकते थे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।